जेना एक बहुत ही उज्जवल छात्र थी जिसमें कमजोर दृष्टि थी, इसलिए वह हमेशा सामने की पंक्ति में बैठी थी। जेना अपने दोस्त के साथ रहती थी, जिनकी कॉलेज ऑफ फाइटिंग में अन्य छात्रों के साथ बुरी प्रतिष्ठा थी। एक दिन कॉलेज जाने के बाद जेना का चश्मा फर्श पर गिर गया और टूट गया। जेना के पास कार नहीं थी और रिक ने उसे मरम्मत की दुकान पर ले जाने के लिए कहा। कुछ समय बाद जेना ने सैम सैम चिल्लाना शुरू कर दिया। रिक ने सैम को सड़क बेहोश देखा। दोनों कार से नीचे उतरे और सैम के पास चले गए। सैम मर चुका था। उन्होंने डिटेक्टिव मेहुल को अपराध स्थल पर बुलाया। मेहुल अपराध स्थल पर पहुंचे और चार संदिग्धों की पहचान की। अपराध स्थल के पास दो और संदिग्ध थे। जब मैंने सैम को देखा तो मैं अपनी कार चला रहा था। सैम और मैं दुश्मन थे, लेकिन मैंने उसे नहीं मारा। जेना मैंने देखा कि सैम फर्श पर लेटा हुआ है और मैंने रिक को कार को रोकने के लिए कहा। तो हम स्कूल के दोस्त थे और एक दूसरे को डेट करते थे, लेकिन अब हम नहीं हैं। मैंने उसे नहीं मारा। श्राडल में गुजर रहा था, मुझे कुछ भी पता नहीं। मैं जेन्ना चीख सुनने के बाद था उनके बयानों को सुनकर क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि हत्यारा कौन है? अगर जेना का चश्मा टूट गया तो सैम के शरीर को दूर से कैसे पहचान सकता है? वह पहले से ही जानती थी सैम का शव वहां पड़ा था।